हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अब्दुल सलाम और आपका वेलकम है Netset Corner YouTube channel पे। आज की इस लेक्चर में दोस्तों Geomorphology का 25 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों Geomorphology सीरीज में हम लोग जो है 200 Important Questions यानी 200 क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आंसर की तो बताएंगे ही, उसके साथ एक्सप्लेनेशन भी देंगे, ठीक है। दोस्तों ये पार्ट नंबर 1 है, बाकी जितने भी पार्ट है दोस्तों बहुत ही जल्द से जल्द आएगा, ठीक है। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक बार और बता दूं, हम लोग का ये है वेबसाइट का यूआरएल, इस यूआरएल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ से आप जो है दोस्तों वेबसाइट विजिट कर सकते हैं और विजिट करके आप स्टडी मटेरियल जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस विद PDF और फ्री क्विजेस वगैरह, MCQs वगैरह सब कुछ यहाँ पर वेबसाइट में मिल जाएगा, ठीक है। और इस लेक्चर का भी दोस्तों क्विज मिल जाएगा, क्विज खेल के, ठीक है दोस्तों, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप कितना क्वेश्चन जो है आप अच्छे से पढ़ लिए हैं, ठीक है, और कितना याद है आपको। आप अपने आप को असेस कर सकते हैं, एग्जामाइन कर सकते हैं कि आप लोगों का आपका जो है प्रिपरेशन कितना है, किस तरीके से है, ठीक है। आप अपना लेवल समझ सकते हैं क्विज खेल के। तो क्विज का भी, भी क्विज का जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दे दूंगा, ठीक है। और PDF का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आपको PDF भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस लेक्चर को। So question number 1, geomorphology is the study of, geomorphology कौन सी चीज के ऊपर जो है स्टडी करता है? ऑप्शन देखते हैं, oceans, relief features, plateau and mountains. सिर्फ दोस्तों देखिए प्लेटो के ऊपर स्टडी नहीं करता है, माउंटेन, बस लैंड फॉर्म्स के ऊपर स्टडी करता है, रिलीफ फीचर्स। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी होगा आंसर, रिलीफ फीचर्स। तो सबको एक्सोजेनेटिक और एंडोजेनेटिक फोर्सेस के थ्रू जितने भी लैंड फॉर्म्स क्रिएट होते हैं, क्रिएट होता है, सब जो है हम लोग Geomorphology में स्टडी करते हैं। ये है आपका डेफिनेशन, Geomorphology का डेफिनेशन देख सकते हैं कि हम लोग पहले जो है लैंड फॉर्म्स की नेचर हिस्ट्री पढ़ते थे और प्रोसेस किस प्रोसेस में जो है क्रिएट हुआ ये पढ़ते थे। और अभी जो है मैकेनिज्म भी देखते हैं और ह्यूमन एजेंसी का क्या इफेक्ट है वो भी हम लोग जो है Geomorphology में स्टडी करते हैं। तो ये आप जरूर एक बार पढ़ लीजिएगा डेफिनेशन। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। Question number 2, who is called founder of modern geomorphology? Modern geomorphology का फाउंडर किसको बोला जाता है? W M Davis, William Morris Davis, Carl Ritter, Harry Hess and James Hutton. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D, James Hutton. James Hutton का दोस्तों ये आप अगर याद रख सकते हैं तो आपका बहुत सारा क्वेश्चन जो है आप सॉल्व कर सकते हैं। एक बार देख लीजिए, जेम्स हटन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स है, प्रिंसिपल ऑफ यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म।
जो 1785 यानी 1785 में दिए हैं इन्होंने। और इनका जो बुक था थ्योरी ऑफ द अर्थ, इन, इस बुक में जो है हटन ने यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म कंसेप्ट डिस्कस किया था, ठीक है। और इनका एक कोटेशन देख लीजिए, present is key to the past. ये जो कोटेशन है दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। ये भी जेम्स हटन का ही है। और हटन ने ये भी बोला था कि geological process were active with the same intensity during each geological each period of geological time. दोस्तों ये सब आप अच्छे से कायदे से पढ़ लीजिए, ठीक है। ये एग्जाम में आपको बहुत सारा क्वेश्चंस यहाँ पर जो भी एक दो क्वेश्चन जो भी मिलेगा आप इजी से सॉल्व कर सकते हैं, इजी से। और हटन का देखिए इन्होंने फर्स्ट ऑब्जर्व किया था cyclic nature of earth history. और इन्होंने एक और भी कोटेशन दिया था कि no vestige of a beginning no prospect of end. ये आप ये अच्छे से देख लीजिए। नेक्स्ट जितने भी क्वेश्चंस है लगभग 3 से 4 या 5 क्वेश्चंस है जेम्स हटन के ऊपर ही हैं, और आप खुद ब खुद ये अगर देख लिए, अगर आपने देख लिया है अच्छे से तो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं और आप कोशिश कीजिए अपने आप आंसर देने के लिए। The concept of uniform uniformitarianism was postulated, ये होगा पोस्टुलेटेड होगा, ठीक है, पोलुलेटेड हो गया, पोस्टुलेटेड होगा, पोस्टुलेटेड ये सही कर लीजिएगा दोस्तों। Postulated by James Hutton, Mackinder, L C King and Alfred Hettner. इसमें आपका जो है राइटिंग करने में थोड़ा गड़बड़ हो गया है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों जेम्स हटन, ओके, पोस्टुलेटेड होगा ये। और नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। Who said present is the key to the past, ये भी आपने अभी पढ़ा, जेम्स हटन होगा, ठीक है। No vestige of beginning prospect of end, ये भी आपने अभी पढ़ा, जेम्स हटन का है, ठीक है। यह बहुत सारा क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जाता है और यहाँ पर हमने कवर किए हैं अच्छे से, आप एक बार पढ़ लीजिए सही से। क्वेश्चन नंबर 6 दोस्तों, principles of geology was written by, ये भी जो बुक है दोस्तों जेम्स हटन का ही रिटर्न है, ठीक है, इन्होंने ही लिखा था प्रिंसिपल्स ऑफ जियोलॉजी। किसने लिखा था? जेम्स हटन ने। ये क्वेश्चन नंबर 6 हो गया। देन नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं question number 7, theory of earth with proofs and illustration was written by, theory of the earth with proofs and illustration ये किसने लिखा था? ये जो किताब है किसने लिखा था? डेविस ने, प्लेफेयर ने, जेम्स हटन ने एंड चार्ल्स लेल ने। तो दोस्तों इसका भी आंसर जो है जेम्स हटन ही होगा, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
Who wrote the book, who wrote the book Illustration of Huttonian theory of the earth, Huttonian theory of the earth, ये जो किताब है दोस्तों, इन्होंने ही, इनका ही दोस्त, एक दोस्त था, उन्होंने लिखा था, उनका नाम है option number A John Playfair. John Playfair ने इस बुक जो है लिखा था, Illustration of the Huttonian theory of the earth. Question number 9, the unstable earth was written by, the unstable earth ये किताब जो है किसने लिखा था? अगर आप UGC NET का प्रिपरेशन कर रहे हैं, UGC NET geography का, तो ये वाला क्वेश्चन आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर किताब देखेंगे तो हर एक साल में ये वाला क्वेश्चन जो है मिल जाएगा दोस्तों। हम लोग जब एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे तो एग्जाम में हम लोगों को ये जो क्वेश्चन है देखने को मिलता ही था, ठीक है। इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये जो है क्वेश्चन है, आप जरूर से ध्यान देखिए, ध्यान से देखिए कि ये इसका आंसर क्या होगा। The unstable earth was written by option number B J A Stairs. Stairs का बुक है the unstable earth. Okay, then next, इसका और ईयर देख लीजिए कौन सी ईयर में दिया था, 1899, ठीक है, 1899। Question number 10, the exposition of the world system was written by, exposition of the world system ये जो किताबें हैं किसने लिखा था? ये किताब जो है दोस्तों देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है लैप्लास का, ठीक है, लैप्लास ने दिया था ये किताब और ये 1796 में दिया था, ठीक है, आप ईयर भी याद रखिए। ओके, then next question में चलते हैं, question number 11, interstellar dust hypothesis was written by, interstellar dust hypothesis किसने दिया था? ऑप्शन नंबर ए देखिए, देखिए Otto Schmidt, option number B H N Russell, C A C Banerjee and D James Jeans. Okay, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number 1 A Otto Schmidt. Okay, Schmidt होगा। और इनका जो किताब है, ये जो थ्योरी है 1943 में दिया था इन्होंने। Okay, who gave the statement give me matter and I will build a world of it? ये स्टेटमेंट किसने दिया था कि मुझे आप मैटर दीजिए, हम जो है एक वर्ल्ड क्रिएट करेंगे उस मैटर से। किसने ये जो है स्टेटमेंट दिया था, give me matter and I will build a world of it? James Jeffreys ने, लैप्लास ने, इमानुएल कैंट ने एंड वॉन वीज़सेकर ने दिया था। किसने दिया था? इसका जो आंसर है दोस्तों इमानुएल कांट होगा। Okay, option number C is the correct answer. अब चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट पे।
Cepheid theory about the origin of the earth was given by option number A Kuiper, B A C Banerjee, C Laplace and D F R Moulton. तो इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा option number B A C Banerjee, और 1942 में यह थ्योरी इन्होंने दिया था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 14, the age of the earth is about, earth की एज कितना है, ठीक है, अबाउट कितना है, four point five billion years, four point six billion years, four point seven billion and four point eight billion years. तो दोस्तों इसका आंसर देखिए option number B 4.6 billion years. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 में दिए गए हैं era, find out the correct sequence of era. हम लोगों को जो है करेक्ट सीक्वेंस देखना होगा। ओके, तो अगर आप न्यू एरा से देखते हैं, यानी ओल्ड नहीं न्यू से, तो आपको फर्स्ट जो एरा मिलेगा वो सीनोजोइक। तो सीनोजोइक एक बार भी जो है फर्स्ट में नहीं दिए गए हैं। तो प्री कैम्ब्रियन फर्स्ट में हम लोग को देखने को मिला है। देखिए प्री कैम्ब्रियन जो एरा है सबसे जो है ओल्डेस्ट एरा हम लोग को पता है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं प्री कैम्ब्रियन दो जगह है तो एक जगह ही होगा। तो प्री कैम्ब्रियन के बाद जो है मेसोजोइक दिया गया है, तो ये वाला नहीं होगा। पेलेजोइक तो पहले नहीं आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर देखिए option number D pre Cambrian, Paleozoic, Mesozoic, Cenozoic होगा। तो इसका जो है दोस्तों आंसर डी होगा। आप एक बार चार्ट देख लीजिए दोस्तों। प्री कैम्ब्रियन जो है ये जो एरा है यहाँ पर, इसको ही, ठीक है दोस्तों, प्री कैम्ब्रियन बोला जाता है। इसको यहाँ पर लिखा है Pre Cambrian, Proterozoic, Archaean and median जो लिखा है ये यहाँ पर देख सकते हैं, also known as pre Cambrian. ये यहाँ पर होगा प्री कैम्ब्रियन, और इसके बाद जो है पेलोजोइक आएगा, फिर आएगा मेसोजोइक, फिर आएगा सिनोजोइक। ये जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल देख पा रहे होंगे आप लोग, ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट अच्छे से दिया गया है यहाँ पर, और की इवेंट्स भी दिए गए हैं यहाँ पर दिया गया है। ह्यूमन एवोल्यूशन हुआ था इस एरा में 1.6 मिलियन ईयर एगो, और यहाँ पर डायनासोर का एक्सटिंक्शन हुआ था क्रिटेशियस पीरियड में, फिर यहाँ पर पर्मियन मास एक्सटिंक्शन हुआ था। तो यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए अर्लीस्ट लाइफ जो है प्री कैम्ब्रियन एरा में शुरू हुआ था यहाँ से। तो ये चार्ट बहुत ही अच्छे से दिए गए हैं, आप नोट कर लीजिए एक बार।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। The Carboniferous Carboniferous period was well known for. Carboniferous period किस चीज़ के लिए जाना जाना जाता है? तो दोस्तों हम लोग को पता है कार्बोनिफेरस जो है, कार्बोनिफेरस पीरियड जो है कोल फॉर्मेशन के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता है। तो आप यहाँ से भी याद रख सकते हैं कार्बन सी से, ठीक है, कार्बन से का, कोल याद रख सकते हैं। सी सी मैच हो रहा है ना, सी से का, कार्बोनिफेरस हो गया, ठीक है, और सी से कोल हो गया। अब इस तरीके से भी याद रख सकते हैं। तो Carboniferous uh, period was well known for option number B, widespread formation of the coal. Okay, यहाँ पर एक बार देख लीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Question number 17, in which period chalk white writing were mostly found. तो चॉक जो है हम लोग यूज करते हैं ब्लैक बोर्ड में, तो कौन सी एज में पीरियड में सबसे ज़्यादा हम लोग को देखने को मिला था? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number D, Cretaceous period. Okay, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। The Koyna earthquake occurred in the state of. देखिए कोयना अर्थक्वेक कौन सी स्टेट में हुआ था? 11 दिसंबर में 1967 में। ये आप डेट भी और सन भी याद रखिए, ठीक है। आ, क्या पता एग्जाम में यही पूछ ले कि कौन सी सन में हुआ था। 1967 11 दिसंबर। ओके, तो ये हुआ था दोस्तों महाराष्ट्र स्टेट में। आप ये एक बार एक बार ये जो है ज़रूर पढ़ लीजिएगा। कोयना जो अर्थक्वेक हुआ था उसके बारे में ही यहाँ पर लिखा गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। What is syncline? Syncline क्या है? सिंक्लाइन देखिए आप डायग्राम से आपको पता है इस तरीके से होता है। तो ये जो उठा हुआ जो अपफोल्डेड जो स्ट्राटा है इसको एंटीक्लाइन बोला जाता है, और डाउन फोल्डेड स्ट्राटा को जो है दोस्तों सिंक्लाइन बोला जाता है। इसको ये वाला पोर्शन जो है अंदर वाला, ठीक है, इसको बोला जाता है सिंक्लाइन। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी, ये down folded strata in the earth crust, ये वाला होगा। आप एक बार डायग्राम देख लीजिए। ये हो गया दोस्तों एंटीक्लाइन, और ये देखिए यहाँ पर नीचे हो रहा है, ये सिंक्लाइन हो जाएगा। तो ये पैरेलल फोल्ड फोल्ड की यहाँ पर होगा, देखने को मिलता है इस तरीके से। और ये सिमिलर फोल्ड देखिए इस तरीके होता है, तो ये होगा ऊपर वाला अप फोल्डेड हो जाएगा एंटीक्लाइन, और नीचे वाला जो हो जाएगा सिंक्लाइन। तो इस इसी तरीके से यहाँ पर भी सिंक्लाइन देखने को मिलता है फ्लो फोल्ड में।
So question number 20, what is anticline? तो दोस्तों उससे पहले मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। हम लोग यहाँ पर जो है 200 क्वेश्चंस लगभग डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपने ये 200 क्वेश्चंस देख लेते हैं, ठीक है, UGC NET के लिए जो हम लोग देंगे यहाँ पर, अगर देख लेते हैं दोस्तों तो आपको ज़्यादा और मेहनत करना नहीं पड़ेगा। अगर आपने ये पढ़ लिया, ठीक है, और टेक्स्ट बुक का अब आपको नॉलेज है समुद्र सिंह का, ठीक है, तो आप एक भी क्वेश्चन जो है मिस नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ से हम देखिए पूरा ए टू जेड कवर करेंगे, किताब से शुरू से लेके एंड तक, ठीक है, पूरा कवर करने की कोशिश करेंगे। तो हम लोग देखते हैं next question, what is anticline. Anticline अभी हम लोग देखा कि डाउन फोल्डेड जो है वो, अ, सिंक्लाइन हो गया और अप फोल्डेड जो है एंटीक्लाइन होगा। तो एंटीक्लाइन देखिए यहाँ पर यानी up folded strata in the earth, earth crust. So question number 21, the process by which soluble salts removed from horizon A of soil and washed downwards to, uh, to the horizon B through the, uh, action of percolating rainwater is called. दोस्तों जब सोल्यूबल सॉल्ट जो है, अ, होराइजन ए से आपका अगर ए होगा तो होराइजन ए से अगर बी पर, ठीक है, होराइजन बी पे सॉल्ट, सोल्यूबल सॉल्ट्स नीचे आ रहा है, ठीक है, तो इस प्रोसेस कौन, ये देखिए action of percolating rain water, इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? एक्चुअली प्रोसेस के बारे में पूछा गया यहाँ पर। तो regolith, biotic process, soluble and leaching process. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D, the leaching process. Option number D, the leaching process. Okay, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Question number 22, which process is called as onion weathering? Onion weathering किसको बोला जाता है? ऑक्सीडेशन, वेदरिंग की चार पांच जो है आपका प्रोसेस होता है, उस देखिए ऑक्सीडेशन है, ऑक्सी, अ, एक्सफोलिएशन, फ्लोरल इफेक्ट्स, सॉल्यूशन कौन सी होगा? ठीक है, आप लोग खुद बताइए। ठीक, आपने सही बताया, आंसर हो जाएगा option number B, exfoliation. Exfoliation में जो है प्याज का जो छिलका होता है उसी तरीके से जैसे खुल जाता है ना, उसी तरीके से यहाँ पर भी जो रॉक का सॉफ्ट लेयर है, ठीक है, रॉक यहाँ पर देखिए टेम्परेचर और हीट की वजह से जो है, प्रेशर की वजह से ऊपर का हिस्सा जो है आपका, अ, रॉक का प्याज की जो छिलका होता है उसी तरीके से ये भी खुल जाता है। तो ये अगर पढ़ेंगे तो यहाँ पर वही चीज़ जो है लिखा गया है, अ, एक्सफोलिएशन की वजह से। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 23, ओके, तो यहाँ पर देखिए केमिकल वेदरिंग के बारे में देखिए पूछा गया है question number 23, chemical weathering is more pronounced in, कोई, अ, केमिकल वेदरिंग कौन सी जगह में जो है सबसे ज़्यादा एक्टिव है? हॉट ह्यूमिड क्लाइमेट, यहाँ पर क्लाइमेटिक कंडीशन पूछा गया है, hot humid climate, hot dry climate, cold and humid climate and cold and dry climate. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट। तो केमिकल वेदरिंग, वेदरिंग दोस्तों, अ, आपको जहाँ पर ज़्यादा टेम्परेचर है, ठीक है, रेनफॉल होता है, उसी जगह में देखने को मिलता है, ज़्यादातर एक्टिव रहता है एक्चुअली। और केमिकल वेदरिंग के लिए दोस्तों ये ह्यूमिड क्लाइमेट होना जरूर है, ज़रूरी होता है, क्योंकि जो एच टू ओ है, एच टू ओ बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है ये केमिकल वेदरिंग में। ओके, तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा option number A, hot and humid climate. Question number 24, the main cause of mass movement. Mass movement का मेन रीजन क्या है, मेन कॉज क्या है, कारण क्या है, ठीक है, यही पूछा गया। मास मूवमेंट यानी इसको दोस्तों मास वेस्टिंग भी बोला जाता है, ठीक है, M A double S W A, ये होगा एस टी आई एन जी, ये होगा मास वेस्टिंग। मास मूवमेंट को दोस्तों मास वेस्टिंग भी बोला जाता है, जिसमें बल्क यानी बहुत ज़्यादा, ठीक है, सोयल एंड रॉक डेब्रिज जो है दोस्तों, पत्थर का जो बोल्डर वगैरह है, सोयल है, ठीक है, वो जो है माउंटेन से, अ, यानी, अ, स्लोपी एरिया से, ऊँचा एरिया से जो है माउंटेन पकड़ लीजिए, ठीक है, माउंटेन रीजन से जो है, अ, आपका नीचे जो है आके यहाँ पर, अ, जमा होता है, ठीक है। तो दोस्तों, अ, जो ये जो मूवमेंट होता है सोइल एंड रॉक डेब्रिज का डाउन स्लोप, ठीक है, वो अप स्लोप नहीं, डाउन स्लोप, नीचे की तरफ जो आ रहा है, तो इसको देखिए किसके कारण की वजह से, कौन से कारण की वजह से होता है, ये ग्लासियल मूवमेंट की वजह से होता है या ग्रेविटी की वजह से या स्ट्रीम फ्लो या, अ, होगा सीपेज ऑफ वाटर। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option, option number B, gravity movement. Movement यहाँ पर नहीं होना चाहिए था, ओनली ग्रेविटी, ठीक है, रहेगा तो ये भी आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर होगा बस दोस्तों ग्रेविटी, ग्रेविटी की वजह से जो है मास वेस्टिंग ज़्यादा होता है। So last question of this lecture, question number 25, the process of, uh, removal of rocks from the earth surface is known as. जिस प्रोसेस में रॉक की रिमूव होता है अर्थ सरफेस से, तो इस प्रोसेस की कौन सी नाम से जाना जाता है? Option number 1 denudation, B erosion, C gradation and D weathering. दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 डेनुडेशन। डेनुडेशन की वजह से जो है, अ, रॉक रिमूव होता है अर्थ सरफेस से, और जो है रिलीफ फीचर्स जो है एलिवेशन जो होता है, एलिवेशन वो डिक्रीज होता है, ठीक है, रिडक्शन होता है। एलिवेशन सपोज कीजिए इतना है तो इरोजन की वजह से जो है, रिमूवल की वजह से आपका इतना हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके इसको, इस प्रोसेस को दोस्तों बोला जाता है डेनुडेशन। ओके, डेनुडेशन के यहाँ पर डेफिनेशन भी है, तो यहाँ आप यहाँ से जो है देख सकते हैं। ओके, तो दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं। उससे पहले आपको मैं बता दूं, एक बार ज़रूर विजिट कीजिए वेबसाइट। वेबसाइट में जाके आपको क्विजेस वगैरह मिलेगा और क्विजेस का मैं लिंक दे दूंगा। जितने भी क्विज हमने क्रिएट करके रखे हैं सबका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। ओके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप ज़रूर से चेक कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है नेट सेट यूट्यूब चैनल पे।